दोस्तों, अगर आप 11 लाख रुपीस के बजट के अंदर एक सब कॉम्पैक्ट एसयूवी परचेस करने का प्लान कर रहे हैं और आप Nexon देख रहे हैं, तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको tata Nexon का एक ऐसा वेरिएंट दिखाने वाला हूं जो कि आपको full value for money package offer करता है। इस Model के अंदर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम से लेकर के स्पीकर्स तक, एडजस्टेबल मिरर से लेकर के चारों पावर विंडोज तक, इवन Sunroof ऐसे फीचर्स भी मिल जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Tata Nexon के स्मार्ट प्लस एस वाले वेरिएंट की, जो कि एक्स शोरूम कॉस्ट करता है नाइन लाख एटी थाउजेंड रुपीज और ऑन रोड करीब करीब आपको अंडर इलेवन लाख रुपीज के आसपास तक जाता है। आज के इस वीडियो के अंदर हम इस कार की कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं कि इस Model के अंदर आपको कंपनी कौन कौन से फीचर्स ऑफर करती है, क्या इसके स्पेसिफिकेशंस रहने वाले हैं, प्राइस रेंज से लेकर Colour Options तक, इंजन आउटपुट से लेकर के माइलेज तक, यहाँ तक के वारंटी वगैरह सारी डिटेल आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो इस वीडियो को शूट करने के लिए आया हूं मैं डीपीएस कार्स के कश्मीरी गेट शोरूम में। अगर आपने भी कार परचेस करनी है और कोई बेस्ट डील आपको चाहिए तो आप यहाँ पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। नंबर्स आपको जो है वो आपको स्क्रीन पर मिल जाएंगे। बाकी दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले कार के फ्रंट पोर्शन की। तो यहाँ पे आप फ्रंट लुक जो है वो चेक कर सकते हो किस तरीके का जो है वो आपको देखने को मिल जाता है। फीचर्स की अगर हम बात करें, सबसे पहले आपको यहाँ पे डुअल पर्पज वाली एलईडी डीआरएल्स ऑफर करी जाती हैं, जो कि इंडिकेटर और डीआरएल दोनों पर ही वर्क करती है।
नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर बेस्ड एलईडी हेडलैम्प्स दिए जाते हैं। फॉग लाइट वगैरह इस Model के अंदर कंपनी नहीं देती। बाकी यहाँ पे एरोडायनेमिक्स के लिए आपको एयर वेंट जो है प्रोवाइड किए गए हैं। नीचे की तरफ आते हैं तो ये पोर्शन आपको ब्लैक कलर के इंसर्ट के साथ दिया जाता है और लोअर पार्ट आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, बॉडी कलर के बम्पर के साथ आपको मिल जाएगा।
बात करते हैं अब कार के साइड पोर्शन की और आपको बताते हैं कि साइड से क्या कुछ आपको चीजें जो है वो मिलने वाली हैं। तो सबसे पहले अगर हम व्हील्स की बात करें तो आपको यहाँ पर ब्रिज स्टोन के टायर जो है वो मिल जाते हैं। टायर सेक्शन रहने वाला है one ninety five slash sixty R sixteen का। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स ऑफर करी जाती हैं, जबकि आप रियर में चलते हैं तो यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक जो है वो मिल जाती है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। बॉडी के चारों तरफ आपको व्हील आर्च और बॉडी साइड क्लैडिंग जो है वो ऑफर करी गई है। ये वाला पोर्शन भी आप देख सकते हो, ये भी ब्लैक इंसर्ट के साथ ही आपको मिल जाता है। अपर Model वगैरह में जाओगे तो वहाँ पे आपको एक व्हाइट कलर की इंसर्ट भी मिल जाता है अगर आप व्हाइट कलर की गाड़ी लेते हैं तो। आउटसाइड रियर व्यू मिरर आपको यहाँ पर इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल फीचर के साथ दिए गए हैं विद साइड टर्न इंडिकेटर्स। बाकी दोस्तों ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको सिल्वर ब्लैक रूफ रेल्स मिल जाती है, साथ ही अपना Sunroof भी रहने वाला है जिसकी बात हम इंटीरियर में चल के करने वाले हैं। डोर हैंडल्स आपको मैट ब्लैक फिनिश के साथ ही दिए गए हैं और यहाँ पे आपको फ्यूल फिलिंग के लिए ऑप्शन मिल जाता है। बात करते हैं अगर हम कार के रियर पोर्शन की, तो यहाँ पे आप कंप्लीट कार का जो रियर व्यू है वो चेक कर लीजिए किस तरीके का आपको देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आप देखोगे तो यहाँ पे आपको shark fin type radio antenna दिया गया है। पीछे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ तरीके का स्पॉइलर वाला पार्ट जो है वो देखने को मिल जाएगा। रियर विंड स्क्रीन प्लेन रहने वाली है, वाइपर वॉशर डिफॉगर वगैरह आपको नहीं मिलते। और रियर में आपको एलईडी बेस्ड इसके टेल लाइट से वो ऑफर करी गई है जो कि कनेक्टेड जो है वो नहीं होती। इसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे तो टाटा का लोगो जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा नए वाला। हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प की प्लेसमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। Nexon की प्रॉपर बैजिंग है। लोअर पार्ट पे आते हैं तो यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का कंप्लीट जो बम्पर वाला पार्ट है वो देखने को मिल जाएगा विद वाइट इंसर्ट। रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट यहाँ रहने वाली है और दो पॉइंट के साथ जो Parking Sensors हैं वो आपको दिए गए हैं।
इस कार के बूट ओपन करने के लिए आपके पास एक ऑप्शन मिल जाता है। आप चाहते हैं अगर ड्राइवर साइड में, यहाँ पे आपको एक बटन जो है वो दिया गया है, जिसको पुल करने के बाद आप बूट को जो है एक्सेस कर सकते हैं। ये वाले बटन से ये अपना बूट अनलॉक हो चुका है। अब आपको बूट स्पेस दिखाते हैं और बताते हैं कि आपको चीज़ें जो हैं वो आपको इसके बूट में मिल जाती हैं। तो दोस्तों कार का जो बूट स्पेस है वो आप यहाँ पर चेक कर लीजिए किस तरीके का जो है वो आपको देखने को मिल जाता है। पार्शल ट्रे वगैरह नहीं मिलती, तीन केजी की कैपेसिटी के साथ दोनों साइडों में हुक्स है वो आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। यहाँ पर भी आप देख लीजिए और यहाँ पर भी आपको मिल जाएंगे। नीचे की तरफ आपको जो स्टेपनी टायर है उसकी प्लेसमेंट मिल जाने वाली है। टायर सेक्शन अगेन रहने वाला है one ninety five sixty R sixteen का। इसके अलावा दोस्तों इस सीट को जो है आप चाहो तो फुल फोल्ड भी कर सकते हो, उसका फीचर भी आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको दोनों साइडों में टैग मिल जाएंगे जिसको आप पुल करके सीट को जो है वो अपना फुल फोल्ड भी कर सकते हैं। बारी है विजिट करने की कार के इंटीरियर के अंदर, तो कार का जो कंप्लीट इंटीरियर है वो आप देखोगे तो आपको सिंगल टोन ब्लैक कलर की फिनिश के साथ देखने को मिल जाएगा। फीचर्स की अगर हम बात करें क्या कुछ फीचर्स जो हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। सबसे पहले आप देखोगे तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर की जो प्लेसमेंट है वो देखने को मिल जाएगी, जो कि नॉन इल्यूमिनेटेड रहता है। प्लास्टिक फिनिश आपको डोर पैनल्स के ऊपर, चारों पावर विंडोज का जो फीचर है वो आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे रियर विंडो लॉक का फीचर भी दिया गया है। कार का इनर हैंडल आपको ब्लैक कलर की फिनिश के साथ दिया गया है, यहाँ से आप मिरर को एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट, चार स्पीकर आते हैं, यहाँ पे अपना अम्ब्रेला होल्डर और बॉटल होल्डर की जगह आपको मिल जाती है। साइड एसी वेंट्स आपको यहाँ पर ब्लैक फिनिश के साथ ही दिए जाते हैं। नीचे की तरफ कुछ इतना स्पेस है, यहाँ से जो है वो आप इसके हुड को ओपन कर सकते हैं। तीनों पैडल कोने में आपको एक डेड पैडल भी मिल जाएगा और यहाँ से आपको फ्लूइड ओपन करने के लिए लीवर जो है वो मिल जाता है। इसके अलावा की इंसर्ट पॉइंट आपको इल्यूमिनेटेड जो है वो दिया गया है। बाकी कंट्रोल्स वगैरह की बात करें तो हेडलाइट आपको ऑटोमेटिक वाली मिल जाती है और ऑटोमेटिक ही रेन सेंसिंग वाइपर जो है वो भी दिए गए हैं। स्टीयरिंग व्हील आपको जो है वो इल्यूमिनेटेड दिया गया है। जैसे मैं यहाँ पे आप देखो स्विच रोटेट करूंगा तो अपने जो है कुछ तरीके से आपको जो इल्यूमिनेटेड स्टीयरिंग व्हील है वो देखने को मिल जाएगा। और स्टीयरिंग व्हील के ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको steering mounted audio and calling control ही दिए जाते हैं। टाटा का लोगो आपको इल्यूमिनेटेड मिल जाएगा और स्टीयरिंग व्हील को आपने कन्वीनियंट के हिसाब से कुछ तरीके से टिल्ट एडजस्ट भी कर सकते हैं। बाकी अगर हम बात करें इस कार के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तो डिजिटल टाइप का जो है वो आपको दिया जाता है। कई सारे आपको इसके अंदर फीचर्स मिल जाएंगे। लाइक यहाँ पे आप देखोगे तो कंप्लीट अपना आरपीएम मीटर रहने वाला है। यहाँ पे फ्यूल की इंडिकेशन, टेम्परेचर, सेंटर में स्पीडोमीटर दिया गया है, डोर अजार वार्निंग है। इसके अलावा फ्यूल वगैरह की नोटिफिकेशन वगैरह आपको यहाँ पे मिलती रहती है। क्रॉक है, ऑडोमीटर है। सिटी मोड पे इस वक्त कार है तो सिटी की मार्किंग जो है वो आपको मिल जाएगी। इको मोड लगाना है तो आप eco
Economy drive mode activated. Sport drive mode activated.
तो तीन मोड जो है वो आपको मिल जाते हैं, जिसको आप यहाँ से जो है वो सिलेक्ट कर सकते हो, city, eco और अपना स्पोर्ट मोड जो है वो कार ऑफर कर देती है।
Economy drive mode activated.
इसके अलावा सेंटर में आते हैं तो यहाँ पे आपको रहने वाला है सेवन इंच की स्क्रीन के साथ टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम जो कि रहता है अपना हरमन का। इसके अंदर आपको एंड्रॉइड और एप्पल कारप्ले की जो कनेक्टिविटी है वो मिल जाती है और अपना आप देखोगे पार्क असिस्ट जैसे फीचर्स भी आपको मिल जाएंगे। रियर व्यू कैमरा तो नहीं मिलता बट हाँ सेंसर भी आपको जो है वो इन्फोग्राफिक टाइप इन्फॉर्मेशन जो है वो ऑफर कर देता है। नीचे आते हैं एसी वेंट वगैरह आप चेक कर लीजिए किस तरीके का आपको व्यू ऑफर कर देता है। बाकी नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको मैनुअल एसी विद हीटर के कंट्रोल बटन दिए गए हैं। यहाँ से आप बूट ओपन कर सकते हैं। वार्निंग हजार्ड लाइट स्विच है।
बाकी आप यहाँ पे देखोगे कुछ इतना स्पेस मिल जाएगा जिसमें आपको एक यूएसबी पोर्ट और 12 वोल्ट का जो चार्जिंग सॉकेट है वो प्रोवाइड किया जाता है। फाइव स्पीड का आपको मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाएगा। तीन मोड जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। ट्विन कप होल्डर्स और यहाँ पे आपको कुछ इतना स्पेस जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। पार्किंग ब्रेक लीवर पे आपको पियानो ब्लैक टिप जो है वो देखने को मिल जाएगी। ऊपर आते हैं ड्राइवर साइड जो अपना सनवाइजर है ये आपको टिकट होल्डर के साथ दिया गया है। इनसाइड रियर व्यू मिरर ये रहने वाला है नॉर्मल टाइप का। बाकी अपनी जो यहाँ पे आप देखोगे कैबिन लाइट एलईडी बेस्ड आपको ऑफर करी जाती है। Sunroof आपको one touch open one touch close के फीचर के साथ दिया गया है। ये अपना वन टच ओपन कंप्लीट जो है वो अपना ओपन हो चुका है और इसकी ओपनिंग आप यहाँ पर चेक कर लीजिए कितनी कुछ आपको मिल जाती है। वन टच क्लोज का जो फीचर है वो भी आपको मिल जाएगा। टैप किया Sunroof जो है वो अपना क्लोज यहाँ पर हो जाएगा। शेड को जो है वो आपको मैनुअली बंद करना होगा कुछ इस तरीके से। बाकी को ड्राइवर साइड जो अपना सनवाइजर है उसमें आपको वैनिटी मिरर भी दिया जाता है। यहाँ पे आपको एक कोलैप्सिबल टाइप का ग्रैब हैंडल मिल जाएगा। नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप चेक करोगे वो अपना ग्लोब बॉक्स ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको बटन दिया गया है, प्रेस करके ये ग्लोब बॉक्स अपना ओपन हो जाएगा। काफी डीप ग्लोब बॉक्स है। यहाँ पर भी आपको ट्विन कप होल्डर के लिए जगह वगैरह जो है वो देखने को मिल जाती है, तो ड्रिंक वगैरह आप यहाँ पे रख सकते हैं। सीट्स की अगर हम बात करें दोस्तों, आपको यहाँ पे फुल फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री जो है वो ऑफर करी जाती है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो किस तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा। और इस सीट में जो है वो आपको हाइट एडजस्टमेंट नहीं मिलती। बाकी आप इसको यहाँ से रिक्लाइन एंगल पे सेट कर सकते हैं और यहाँ से आपको फॉरवर्ड बैकवर्ड करने का जो लीवर है वो मिल जाता है। तो सीट जो है बिल्कुल पीछे की तरफ जो है वो करी हुई है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। हम चलते हैं सेकंड रो में और आपको दिखाते हैं कैसा कुछ स्पेस मिलता है सीट बिल्कुल पीछे करने के बाद। तो दोस्तों ये है अपना सेकंड रो की डोर की ओपनिंग जो कि आपको कुछ इतनी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसमें भी क्या कुछ फीचर्स आने वाले हैं अगर हम उसकी बात करें, सबसे पहले आप देखोगे इनसाइड डोर हैंडल आपको यहाँ पर मिल जाता है कुछ इस तरीके से मैट ब्लैक फिनिश के साथ। कंप्लीट मैट ब्लैक फिनिश आपको यहाँ पे दी गई है, प्लास्टिक फिनिश आता है। रियर डोर चाइल्ड लॉक का फीचर है, यहाँ पे पावर विंडो कंट्रोल बटन है, नीचे आप बॉटल होल्डर वगैरह देख सकते हो। स्पीकर की प्लेसमेंट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अंदर बैठ कर देखते हैं, जैसे मैंने आपको बताया ये जो सीट है बिल्कुल ही पीछे की तरफ मैंने करी हुई है, तो इसके बावजूद आपके पास कुछ इतना स्पेस जो है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है, आप चेक कर सकते हो। तो आपको प्रॉपर थाई सपोर्ट जो है वो मिल जाएगा, साथ साथ एक अच्छा लेग रूम जो है वो आपको मिल जाएगा अगर आपने सीट पीछे की तरफ करी हुई है। अगर वैसे इतने पीछे करके कोई चलाता नहीं है, नॉर्मल कंडीशन में अगर आप सेट करके चलाओगे तो आपको पीछे की तरफ एक अच्छा स्पेस जो है वो मिल जाता है। बाकी अब बेस वेरिएंट है तो यहाँ पे आपको कोई रियर एसी वेंट वगैरह नहीं मिलता। सेंटर में एक हम्प टाइप जो है वो प्रोवाइड किया गया है। ऊपर आप देखोगे दोनों साइडों में आपको ग्रैब हैंडल जो है वो मिल जाते हैं विद कोट हुक के साथ दोनों साइडों में दिए गए हैं। बाकी हेडरेस्ट वगैरह की बात की जाए तो दोनों ही आपको यहाँ पर एडजस्टेबल टाइप के मिल जाते हैं।
दोस्तों बात करते हैं अगर इस कार के अंदर मिलने वाले इंजन स्पेसिफिकेशन की, तो आपको 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर वाला रेवोट्रॉन पेट्रोल इंजन इस कार के अंदर ऑफर किया जाता है, जो कि 88.2 किलोवाट की पावर और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस कर देता है। इसके अलावा वारंटी की अगर बात की जाए तो कंपनी इस कार के साथ 3 इयर्स या फिर 1 लाख किलोमीटर तक की वारंटी ऑफर करती है। दोस्तों इस वेरिएंट के साथ आपको 3 कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें आप व्हाइट, ग्रे और रेड कलर को चूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस कार की rest detail like mileage, safety features और बाकी डिटेल को मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।